नश्क्राइबूम्य दोस्तों आप देख रहें कृषी जानकार और मैं हुँ आपका दोस्त कपल दाल काशान मुत रोऊं एक ऐसा सिस्टम आपको दिखाने जा रहा रहा हूं मैं गुज्रात के अंदर के अंदर के लिए बहुत अलग system जो है वो अपनाए जाता है बहुत बड़े बड़े farm यहां पर है और water management के लिए यहां पर सेमेंट्टटट नहीं होती है पिर पिर नाइट बंद होती है उस समय पर भी सीचाई कर सकते हैं तो दोस्तों आप यहां पर देख सकते हैं यह जो है पूरा यहां पर बना हुआ यहां पर एक सो एकड़ का फार्म है सो एकड़ के फार्म में ऐसे तीन कुवे बने हुए आप देख सकते हैं यह जो कुवा है से जमीन की जो इसकी उचाई है जमीन से ग्राउंड लेवल से इसकी जो उचाई है लगबग 12 फिट है तो दोस्तों एक स्ट्रक्चर आप सामने द नाशन चेज़ा आधा को अब एद्व क्यायाद सभी और कर देख गवें यहां अंदर शे वाला जम तो भो यहां पर नाएं तो उसके लिए बीट चीज़ें के लिए रखी गई है यहां पर इसके अंदर मचली के राव हैं जो इसके अंदर समय समय से जो कंजी बनती है для food Anda यहां पर मसली ऐली जहाँ पर बीडिख सकते हैं 200 mm का के माद्यम से सीचाई होती है पूरा फार्म होती है यहां पर यह पूरा फार्म है लंबा चोड़ा एक समान और उधर देख्या वहां पर भी आ फैसके प्यवल इस रही Tribu को मैं निहर से होता और दार्ड भाई का जो फाम है उसके उपर जो मैंने आपको कुवा दिखाया तब क्या सकते हैं जो उसके नीचे पानी सप्लाइी करने का जो सिस्टम है वह आपको दिखाने जारहूं दोस्तों आप यहां पर देख सकते हैं, पूरा सिस्टम है, यहां से आउटलेट निकलता है फानी और आउटलेट आता है यहां पर यह यहाँ पर यह इसको अपने उदर उपर वाली मोटर कहते हैं यह उपर वाली मोटर है यह चलती है और उसके बाद में यह पंप करती है पंप करने के बाद में आप देख सकते हैं यहाँ से एनलेट यहाँ पर आगया घूमके यहाँ पर आप देख सकते हैं यह पूरा जो स खादर बहुत यह कह सकते हैं बहुत effective system यहां पर यह लगा हुआ है एक फिल्टर यह क्रीन फिल्टर है यूज होती है और पच्चीस बिगा यह क्या सकते हैं कि लगबग अपने यहां के हिसाब से ढ़ाई विगे का एक एकड़ होता है दोस्तों आप यहां पर देख सकते हैं यह इतना सिस्टम जो है पूरा आपने सिदार्द भाई ने लगा रख है अब सोच यह बहुत बड़े किसान है और बहुत अच्छे तरीके से जो अपनी खेती जो है मैनेज करते हैं तो यह सिस्टम पानी का जो सिस्टम में मुझे बहुत बड़िया पसंद आया है पूरा complete structure यहां पर अब लसून के अलावा लसून तो आपने पिछली बार करी ही थी और अनार आपने लगा रखें और भी फसले में आपको आके दिखाऊंगा